आदाब नाजरीन, आप देख रहे हैं Tasneem टीवी। हमारे साथ राष्ट्रीय उपाध्यक्ष अल्पसंख्यक मोर्चे के, जानते हैं किस तरह जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित की, क्या मामला था और किस तरह से अल्पसंख्यकों को मुद्दों को लेकर कल घेराव किया जा रहा है, तो क्या मामला है पूरा उसकी जानकारी लेते हैं। किस तरह का आपने जो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, किस तरह का मामला है, क्या घेराव करना चाह रहे हैं, किन मुद्दों को लेकर आप जाना चाह रहे हैं?
देखो, भारतीय जनता पार्टी अल्पसंख्यक मोर्चा का कल एक विशाल धरना मुख्यमंत्री जी के निवास को घेरने का काम होगा। उसमें हमारे अनेक मुद्दे होंगे। जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार जब तक थी, जब तक राज, राजस्थान के अंदर में जो विकास कार्य चल रहे थे, एक उन सबको बंद किया गया और चार साल के अंदर में ये जो चार साल गए कांग्रेस सरकार के राज के, इनमें अल्पसंख्यक समाज के लिए जिन घोषणाओं को इन्होंने अपने अपने घोषणा पत्र में डाला था, जिन वादों को किया था, वो सभी वादे अभी घोषणा पत्र के अंदर ही है, किताब में ही बंद है। इन्होंने एक भी काम अल्पसंख्यक समाज के लिए नहीं किया है, चाहे तो मदरसों का विकास हो, चाहे तो वक्फ बोर्ड की जो ज़मीनें थी उनके ऊपर कब्जे किए गए थे, उनके कब्जे हटाने का काम था, करने का काम था, और अनेक अल्पसंख्यक समाज की जो प्रॉपर्टियां थी, वक्फ बोर्ड की प्रॉपर्टियां थी, जहां पर भूमाफियाओं ने कब्जा किया हुआ था, वो वहां पर किराया नहीं आता, भूमाफियाओं ने कब्जा कर रखा है। और वो ही नहीं, कांग्रेस सरकार ने अपने पूरे कार्यकाल के दौरान में सभी जो वक्फ बोर्ड की ज़मीनें वो है उनके ऊपर कब्जा कराने का काम किया है। और वो ही नहीं, मैं ये कहता हूं कि जब चार साल इनके पूर्ण हुए, जब इन्होंने मदरसा बोर्ड की घोषणा कर रहे हैं, वक्फ बोर्ड की घोषणा कर रहे हैं, जब जाकर के हज कमेटियों की घोषणा कर रहे हैं, तो हम ये कहते हैं कि जब आपके पास में अल्पसंख्यक समाज के अलग-अलग विभाग है, अलग-अलग बोर्ड है, उनमें आप घोषणा ही नहीं कर पाते हो, वहाँ पर अगर कोई प्रतिनिधि नहीं है सुनने वाला, तो राजस्थान के कोने-कोने से अल्पसंख्यक समाज के लोग कहाँ जाएंगे, अपनी समस्याएं वो कहाँ सुनाएंगे। वो जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार हुआ करती थी तो हमारे सात-सात मंत्री हुआ हुआ करते थे और एक बहुत ही पावरफुल एक कैबिनेट मंत्री हुआ करते थे। राजस्थान के कोने-कोने से जब अल्पसंख्यक समाज की समस्याएं हुआ करती थी तो वो उनको उनकी सुनवाई भी भारतीय जनता पार्टी कार्यालय में हुआ करती थी और उनका समाधान भी हुआ करता था। आने वाले चुनाव में अब अल्पसंख्यक समाज समझ गया है, अब वो पढ़ा लिखा हो गया है, अब इस कांग्रेस की सरकार को सबक सिखाना है। और जिस तरीके से इन्होंने हमारी उपेक्षाएं की है, हमारे अल्पसंख्यक समाज के पिचानवे परसेंट वोट लेकर के, और इन्होंने इनके एक भी काम नहीं किया है। और वही नहीं, भारतीय जनता पार्टी की सरकार को दस, दस परसेंट वोट अल्पसंख्यक समाज के मिलते हैं, लेकिन जब योजनाओं का बात आती है, जब उनके कल्याणकारी कार्यों की बात आती है, तो 90 परसेंट तक फायदा इनको अल्प भारतीय जनता पार्टी की सरकार से होता है। और यही देख लीजिए, जो आज केंद्र की सरकार है, चाहे प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना थी, उसमें अल्पसंख्यक समाज को 30 से 35 परसेंट फायदा हुआ। चाहे वो शौचालय योजना थी, भारतवर्ष में 11 करोड़ बने, उसके अंदर में 30 परसेंट से ज़्यादा फायदा हुआ। चाहे तो रसोई गैस थी साढ़े नौ करोड़, उसके अंदर में अट्ठाईस परसेंट से ज़्यादा फायदा हुआ। तो हम अगर योजनाएं गिनाने लगे तो साढ़े तीन सौ योजनाएं आज माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में पूरे भारतवर्ष में चल रही है, उसमें सबसे ज़्यादा फायदा अल्पसंख्यक समाज को हो रहा है।
जैसा कि आप बता रहे हैं कि अल्पसंख्यक समाज को फायदा तो हुआ है, लेकिन कहीं ना कहीं बीजेपी से अल्पसंख्यक जुड़ नहीं पा रहा, उसका कारण क्या है? कहीं ना कहीं आरोप लगते हैं कि बीजेपी एक विशेष वर्ग के खिलाफ है, विशेष वर्ग के खिलाफ हिंसा का मामला करती है। जिस तरह से आप देखें कि रामदेव बाबा का भी एक बयान यहाँ पर आया, उस पर एक विशेष वर्ग के खिलाफ एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें नमाज को लेकर बात की गई। तो इस तरह के पूरे मामले होते हैं, तो कहीं ना कहीं बीजेपी पर आरोप भी तो लगते रहते हैं।
देखो, अब वो समय गया कि अल्पसंख्यक समाज भारतीय जनता पार्टी से जुड़ नहीं पा रहा है। एक समय था जब हम हमारे किसी कार्यकर्ता को ढूंढते थे तो मिलना मुश्किल होता था। आज हमारे वार्ड अध्यक्ष और मंडल अध्यक्ष अगर कोई बनना चाहता है अल्पसंख्यक समाज का, अल्पसंख्यक मोर्चे का, तो उसकी सिफारिश विधायकगण करते हैं, जिला अध्यक्ष करते हैं और एमपी तक की सिफारिशें आती है। इसका मतलब क्या है कि वहाँ कंपटीशन है। अल्पसंख्यक समाज के लोग लगातार माननीय नरेंद्र मोदी जी की योजनाओं से फायदा देख करके, राज्य सरकार में जब हमारी बीजेपी की सरकार थी उसका फायदा देख करके जिस तेजी से जुड़ रहा है भारतीय जनता पार्टी में, आने वाले समय में ये कांग्रेस तो अल्पसंख्यक समाज के वोटों के लिए तरसेगी। अब अल्पसंख्यक समाज शिक्षित हो गया है, अब वो समय नहीं बचा है। अब आप तो बहुत पुरानी बातें कर रहे हैं जब अल्पसंख्यक समाज और भारतीय जनता पार्टी के बीच में जो बात हुआ करती थी, लेकिन अब नहीं है। अब अल्पसंख्यक समाज शिक्षित हुआ है और भारतीय जनता पार्टी की योजनाओं से जितना फायदा अल्पसंख्यक समाज को हुआ है, उस कारण से तेजी से अल्पसंख्यक समाज जुड़ रहा है और उन सबका स्वागत भी है आने वाले समय में भी।
लेकिन आने वाले अभी थोड़ी कुछ दिन पहले एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें मुस्लिमों को लेकर एक बात कही गई, नमाज को लेकर बात कही गई, रामदेव बाबा जो थे उन्होंने एक बयान दिया, तो उसको लेकर भी वो कहीं ना कहीं एक तरह से बीजेपी समर्थक ही हैं और कहीं ना कहीं संत हैं, तो इस तरह का बयान देना उस पर अल्पसंख्यक जो मोर्चा है वो कार्रवाई करेगा।
देखें, हमारा नेतृत्व कर, इस भारतवर्ष में करने वाले नरेंद्र मोदी जी है और नड्डा जी है। वो दोनों ये कहते हैं कि कोई भी नेता किसी भी अल्पसंख्यक समाज के लिए किसी भी ऐसे शब्दों का उपयोग नहीं करेगा जो शोभनीय नहीं हो। वो हमारे लीडर है। जब वो हमारे लिए ऐसी नीयत रखते हैं तो एक आधा व्यक्ति अगर कोई इस इधर उधर की बात करता है तो हम इसकी परवाह नहीं करते हैं और इन बातों से हम एकदम विचलित नहीं होते। तेजी से आने वाले दिनों में माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में अल्पसंख्यक समाज लगातार भारतीय जनता पार्टी से जुड़ेगा।
ये थे हमारे साथ राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हुसैन साहब, जिन्होंने लगातार बेबाकी से अपनी बातचीत रखी। नमस्कार, आप देख रहे हैं Tasneem TV, कैमरामैन मनोज के साथ रमाकांत गोस्वामी।